अब मंच में एक मोहन के जो मित्र हैं वे अपनी पत्नी के साथ प्रवेश करते हैं और उनका प्रवेश होता है उन तो मोहन का परिवार उनका स्वागत करता है, उनका अभिवादन करते हैं और साथ ही उनमें आपस में संवाद होते हैं। क्या संवाद होते हैं, आइए इन्हें हम सुनते हैं। तो प्यारे बच्चों, दृश्य है मोहनस्य अभिन्नम मित्रम अनिलः स्वभार्यया सह प्रविशति द्वे कन्ये महिमा गरिमा चापि प्रविशतः सर्वे अभिवादनम कुर्वन्ति। ये जो पद हैं ये कोष्टक में लिखे हुए हैं, अर्थात ये किसी का कथन नहीं है। यह बताता है कि मंच में अभी मोहन है और वहाँ अनिल और उनकी पत्नी और साथ में उनकी दो पुत्रियां हैं, जिनका नाम यहाँ महिमा और गरिमा बताया गया। ये वहाँ प्रवेश करते हैं। जब ये वहाँ आते हैं तब मोहन और उनके परिवार के जन उनका स्वागत करते हैं। तो मोहनस्य अभिन्नम मित्रम, मोहन का अभिन्न मित्र अर्थात प्रिय मित्र अनिल स्वभार्यया सह अपनी पत्नी के साथ, स्वभार्यया अर्थात अपनी पत्नी के साथ, अपनी भार्या के साथ प्रविशति प्रवेश करता है। द्वे कन्या, उनके साथ में दो कन्या हैं, महिमा गरिमा, उनके नाम है महिमा और गरिमा। चापी च धन अपि इति चापी, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। प्रविशतः प्रवेश करते हैं, अर्थात मोहन जहाँ है वहाँ अनिल और उनकी पत्नी और साथ में उनकी दो पुत्रियां महिमा और गरिमा का प्रवेश होता है। सर्वे अभिवादनम कुर्वन्ति। अब जब जिस तरह से हमारे घर में कभी किसी अतिथि का आगमन होता है, कोई किसी मित्र का आगमन होता है, तो हम उठकर उनका स्वागत करते हैं ना। तो इसी तरह से मोहन के घर में उनका मित्र अनिल जो है अपने परिवार के साथ में आया हुआ है। तो मोहन के परिजन जो हैं वे सर्वे अभिवादनम कुर्वन्ति, सभी उनका अभिवादन करते हैं, यथा योग्य अभिवादन करते हैं। जब हम कोई बड़े आते हैं तो हम उनके चरण छूकर अभिवादन करते हैं, या नमस्ते जो हमारे समकक्ष होते हैं उन्हें हम नमस्ते भी कहते हैं। तो यथा योग्य अभिवादन मोहन के परिवार के द्वारा किया गया।
अब अभिवादन के पश्चात उनमें आपस में कुछ संवाद होता है। अब उस संवाद में हिस्सा लेते हैं कौन-कौन? तो अब अनिल जो आया हुआ है वह अपने मित्र मोहन से कहता है। क्या कहता है? मित्रवर नमस्ते, शुभम ते दीपोत्सवः भवतु। नगरे सर्वत्र दीप महोत्सवस्य चाकचक्यम दृश्यते। त्वं कथं म्लानमुखः शयानोऽसि? अस्माकं भ्रातृजायापि कथं तूष्णीमुपविष्टा अपि कुशलिनः भवन्तः। अनिल के कथन का तात्पर्य है कि मित्रवर, अनिल अपने मित्र से कहता है मित्रवर अर्थात हे मित्र नमस्ते। तो विभिन्न मित्रों के बीच में जब वे आपस में मिलते हैं अभिवादन होता है। अभिवादन किस तरह से करते हैं? नमस्ते कहते हैं, या आजकल दोनों मित्र आपस में गले भी मिलते हैं या हाथ में मिलाने की एक परंपरा है। तो अनिल अपने मित्र से मिलता है और कहता है मित्रवर नमस्ते, शुभम ते दीपोत्सवः भवतु। अर्थात दीपोत्सवः, यह शब्द जो है संधियुक्त पद है। दीपधन उत्सवः इति दीपोत्सवः, यहाँ गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। दीपानाम उत्सवः इति दीपोत्सवः, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ। यह सामासिक पद भी है तो समास विग्रह भी हम इस तरह से अलग कर सकते हैं। शुभम ते दीपोत्सवः भवतु, अर्थात दीपावली का उत्सव ते तुम्हारे लिए शुभ हो, अर्थात दीपावली की तुमको शुभ कामनाएं, ऐसा अनिल कहता है। आगे कहता है नगरे, नगर में, नगर शब्द सप्तमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है, जिसका तात्पर्य होता है नगर में, सर्वत्र सभी स्थानों पर। सर्वत्र जो है यह स्थानवाचक अव्यय पद है। अव्यय पद किनको कहते हैं? अव्यय पद उन पदों को कहते हैं जिनका वाक्य में कहीं पर भी प्रयोग होने पर स्वरूप नहीं बदलता है। यस्य व्ययम न भवति, यस्य स्वरूपम परिवर्तनम न भवति तद अव्ययम। अर्थात अव्यय उन पदों को कहा जाता है जिनका स्वरूप किसी भी वाक्य में प्रयुक्त किए जाने पर कभी बदलता नहीं है। तो यहाँ पर यह जो शब्द आया है सर्वत्र, यह इसी तरह का शब्द है। यह स्थानवाचक अव्यय पद है। तो नगरे, नगर में, सर्वत्र सब स्थानों पर, दीप महोत्सवस्य, दीप महोत्सव का अर्थात दीपावली का चाकचक्यम दृश्यते, चकाचक दिख रहा है, अर्थात पूरा नगर जो है वो दीपावली महोत्सव के कारण चकमक दिख रहा है, चमक रहा है। सबका घर जो है बढ़िया धोया हुआ है, बढ़िया रंग रोगन किया हुआ है, सबके घरों में तरह तरह के विद्युत की सजावट की गई है, सबके घरों में तरह तरह के दीपों की जो प्रकाश है वो उससे जगमगाहट हो रही है, अर्थात पूरा नगर जो है इस दीप महोत्सव में जगमगा रहा है, चाक चक दिख रहा है, चकाचक दिख रहा है। त्वम तुम कथम कैसे म्लान मुख अर्थात मुरझाए हुए या दुखी, सयानोसी सोए हुए, तुम किस कारण से दुखी हो और सोए हुए हो? तो सयानोसी, सयानः धन असी इति सयानोसी, तो तुम किस कारण से दुखी हो और सोए हुए हो, ऐसा अनिल अपने मित्र से कहता है। और साथ ही वह कहता है, क्या कहता है? अस्माकम हमारी भ्रातृजाया अपि, भ्रातृजाया कहते हैं भाभी को, अर्थात जो भाई की जो बहन हो, भाई की जो पत्नी होती है इसको कहा जाता है भ्रातृजाया। बड़े भाई की जो पत्नी होती है इसको कहा जाता है भ्रातृजाया भाभी। हाँ, जैसे मित्रों की बात करते हैं तो मित्र जो हैं वे आपस में जब आप मिलते हैं और चूंकि यदि वे विवाहित हों, बड़े हों, तो पुरुष मित्रों की बात हो रही है, पुरुष मित्र जो विवाहित हों तो वे दोनों समान होते हैं, छोटे बड़े की भावना उनमें नहीं होती है। इसलिए आजकल समाज में दोनों मित्र जो हैं एक दूसरे की पत्नी को भ्रातृजाया करके संबोधित करती हैं, यह परंपरा चल रही है। तो इस तरह से अनिल जो है अपने मित्र मोहन की पत्नी को भ्रातृजाया कहता है। तो अस्माकम भ्रातृजाया अपि हमारी भाभी भी कथम कैसे तूष्णीमुपविष्टा, तूष्णीम धन उपविष्टा इति तूष्णीमुपविष्टा, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। तूष्णीम मतलब होता है चुपचाप, उपविष्टा मतलब बैठी हुई है, अर्थात वह कुछ बोल नहीं रही है। पहले जब हम आते थे तो बढ़िया हंसकर बोलती थी, लेकिन अभी जब हम आए हैं तब वह चुपचाप है, गुमसुम है, हंसकर बोल नहीं रही है। तो ऐसा कैसे भ्रातृजाया अस्माकम भ्रातृजाया अपि कथम तूष्णीम उपविष्टा, हमारी भाभी भी कैसे गुमसुम बैठी हुई है। अपि कुशलिनः भवन्तः, आप सभी यहाँ कुशल तो हैं। कुशलिनः मतलब कुशल, भवन्तः मतलब आप लोग, भवान भवन्तौ भवन्तः, तो आप लोग यहाँ कुशल से तो हैं, कुशलता तो है। यदि कुशल हैं तो सबको प्रसन्न होना चाहिए। तो इस तरह से आप जो है दुखी हैं, सोए हुए हैं और भाभी भी कुछ बोल नहीं रही हैं, वह भी गुमसुम सी हैं, तो क्या आपके घर में सब कुशल तो हैं या नहीं है? ऐसा अनिल जो है अपने मित्र से प्रश्न करता है। अब मोहन उसका उत्तर देते हुए कहते हैं, मोहन मित्र किम कथयामि, क्या कहूं, शून्यमिव दृश्यते मे जगत, मत कृते तो जीवने न कोपि अभिलाषः, अहंतु मरणमेव शरणं पश्यामि। मित्र किम कथयामि, मित्र मैं क्या कहूं, शून्यमिव दृश्यते मे जगत, शून्यम इव इति शून्यमिव, अर्थात शून्य के समान, अर्थात इस संसार में आशा की कोई किरण मुझके दिखाई नहीं दे रही है। दृश्यते मतलब दिखाई दे रहा है, मैं मतलब मुझे, जगत मतलब संसार में, अर्थात इस संसार में मुझे कुछ भी आशा की किरण दिखाई नहीं दे रही है, मुझको यह संसार जो है शून्य सा प्रतीत हो रहा है। मत कृते मेरे लिए तू तो जीवने जीवन में, न मतलब नहीं, कोपि कह धन अपि इति कोपि, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। अभिलाष अर्थात अभिलाषा या इच्छा, तो मत कृते तु जीवने न कोपि अभिलाषः, अर्थात मेरे लिए जीवन में कोई भी अभिलाषा या कोई भी इच्छा अब शेष नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं तो समस्याओं से ग्रसित हूं। अहंतु दिन रात मरणमेव शरणम पश्यामि, मैं दिन रात मरणमेव मृत्यु की ओर ही शरणम पश्यामि, शरण में जा रहा हूं, ऐसा मुझे लग रहा है। क्यों? क्योंकि मैं समस्याओं से ग्रसित हो गया हूं और इन समस्याओं से मुझे मुक्ति मिल पाएगी ऐसा मुझे नहीं लग रहा है। अब तो मेरा मरण ही मुझे दिख रहा है। यह मैं अपनी मृत्यु को, मैं अपने आप को मृत्यु के शरण में ही जाता हुआ देख रहा हूं, ऐसा मोहन कहता है। अब मोहन के इस प्रकार के वचनों को सुनकर अनिल की जो पत्नी है श्रुति, वह कहती है, भ्रातृवर अस्मिन् हर्षोल्लास समये कातर वचनानि ब्रुवाणः अस्माकं भगिनीं पुत्रान् कन्यकाः च कथं दुख सागरे निमज्जयसि। संसारे दुखानि सुखानि च चक्रवत् परिवर्तन्ते, आत्मबलं न त्याज्यम आपत्स्वपि।
तो भ्रातृवर, भाई जी, अस्मिन, इस, अस्मिन शब्द कैसे बनता है? अदस शब्द है, सप्तमी भक्ति, एक वचन का यह रूप है, पुल्लिंग। तो अस्मिन तो इस समय, हर्षोल्लास समय, हर्षोल्लास, हर्ष धन उल्लास समय, हर्ष और उल्लास के समय में कातर वचनानि, दुखी करने वाले वचनों को ब्रुवाण बोलते हुए अस्माकम हमारी भगिनीम बहन को, पुत्राण पुत्रों को, कन्याकाः च और कन्याओं को कथम कैसे दुख सागरे, दुख रूपी सागर में निमज्जयसी डुबो रहे हो। तो भाई जी, कैसे इस हर्ष और उल्लास के समय में दीपावली का जो पर्व है, ये हर्ष और उल्लास का पर्व है, और इस दीपावली के पर्व पर जब जब पूरा संसार हर्ष और उल्लास के साथ इसे मना रहा है, इस हर्ष और उल्लास के समय में इस प्रकार के कातर वचन अर्थात दुख भरे वचन ब्रुवाण कहते हुए, ब्रुवाण शब्द कैसे बनता है? ब्रू धातु है, ब्रू का मतलब होता है बोलना। ब्रू धातु में सानच प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। प्रथमा भक्ति एक वचन का यह रूप है। तो बोलते हुए, तो इस प्रकार के दुख भरे वचन बोलते हुए, अरे दुख भरे वचन कैसे? अरे हर्ष और उल्लास का समय है और तुम कहते हो मैं मृत्यु को देख रहा हूं, मृत्यु के शरण में जा रहा हूं, ऐसा कहते हो, तो क्या इसको सुनकर हमारी जो बहन है, तुम्हारी जो पत्नी है, उनको, तुम्हारे जो बच्चे हैं, पुत्र हैं, पुत्रियां हैं, क्या इन्हें प्रसन्नता होगी? नहीं। तो इस प्रकार के कातर वचन अर्थात दुख भरे वचन ब्रुवाणः बोलते हुए, कहते हुए, अस्माकम हमारी भगिनीम पुत्राण कन्यका च, हमारी बहन पुत्रों और कन्याओं को कथम कैसे दुख सागरे दुख रूपी सागर में निमज्जयसी तुम डुबो रहे हो, अर्थात ऐसे वचन तुमको नहीं बोलना चाहिए, ऐसा श्रुति कहती है कहती है। संसारे दुखानि सुखानि च चक्रवत परिवर्तन्ते। अरे संसार में दुखानि सुखानि च, दुख और सुख चक्रवत परिवर्तन्ते, चक्रवत अर्थात चक्के के समान परिवर्तित होते रहते हैं। जिस तरह से एक पहिया जो होता है उसका जो ऊपरी सिरा जो दिखाई देता है वह घूम करके क्या आता है, वह नीचे आता है, और नीचे का सिरा होता है वह घूम करके ऊपर जाता है। तो इसी तरह से यह संसार में सुख और दुख का क्रम होता है। यदि इस समय तुम पर दुख आया हुआ है तो वह दुख जो है घूम करके ऊपर जाएगा और सुख जो ऊपर है वो घूम करके तुम्हारे पास आएगा। कहने का तात्पर्य यह है कि सुख हो या दुख हो, समय के साथ में यह व्यतीत हो जाता है। सुख या दुख सदैव एक साथ आ, हमेशा के लिए नहीं रहते हैं। किसी के जीवन में सुख है तो वह हमेशा सुखी रहेगा, ये आवश्यक नहीं है। कोई दुखी है तो वह सदैव दुखी रहेगा, यह आवश्यक नहीं है। तो सुख और दुख जो है चक्रवत अर्थात चक्के के समान समय का जो पहिया घूमता है उसके अनुसार से सुख और दुख का स्वरूप जो है वह भी बदलता है। तो ठीक है, अभी का जो समय है तुम्हारे लिए कठिन समय है, लेकिन यह कठिन समय व्यतीत हो जाएगा। कैसे व्यतीत हो जाएगा? तो इसके लिए आत्मबल जो है, धैर्य जो है, यह रखना होगा। तो आत्मबलम न त्याज्यम आपत्स्वपि, आत्मबल जो होता है इसको त्यागना नहीं है, अर्थात उम्मीद जो है, आशा की जो किरण है, इसको जगा कर रखना है। तो इससे ही हम विपत्तियों से, विपत्तियों को दूर कर सकते हैं। विपत्तियां दूर होंगी तो निश्चित रूप से हम भी सुखी होंगे, आप भी सुखी होंगे। तो आत्मबलम न त्याज्यम आपत्स्वपि, आपत्स्वपि, आपत्सु धन अपि इति आपत्स्वपि, यहाँ पर यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आपत्सु इसका तात्पर्य होता है आपत्तियों में, न त्याज्यम नहीं त्यागना चाहिए किसको, आत्मबलम, आत्मबल को, अर्थात आशा की जो किरणें होती हैं इनको नहीं त्यागना चाहिए। प्यारे बच्चों, यहाँ यह जो पद आया है, संसारे सुखानि दुखानि च चक्रवत परिवर्तनते, ये सूक्ति है। और साथ ही साथ आत्मबलम न त्याज्यम आपत्स्वपि, यह भी सूक्ति पद है। विभिन्न परीक्षाओं में पाठ्य पुस्तक से सूक्ति लिख, सूक्तियाँ लिखने के लिए कहा जाता है। तो इस तरह से विभिन्न पाठों में सूक्तियों का प्रयोग हुआ है। तो आ, इस तरह के वाक्यों को आप लिख सकते हैं, वहाँ इन सूक्तियों को आप स्मरण कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, इनके अर्थ को याद कर सकते हैं, क्योंकि विभिन्न परीक्षाओं में तरह तरह के इनके, इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो श्रुति जो है इस तरह से उन्हें धैर्य धराते धैर्य धारण कराते हुए, अर्थात दुखों से दूर रहने के उपाय वह बताती है। अब श्रुति के वचनों को सुनकर मोहन कहता है, क्या कहता है? मित्र, परिवार एवं मम दुखस्य कारणम। मेरा यह जो परिवार है, देख रहे हो इतने सारे इसमें सदस्य हैं, और इन सभी सदस्यों की इच्छाओं की पूर्ति करना यह मेरे लिए असंभव हो रहा है और इनके कारण से ही मैं और मेरा परिवार दुखी हो रहा है। तो परिवार मेरा बढ़ गया है। यदि मैं पहले से ही इस बड़े परिवार से, वृहद परिवार से क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं, इनको यदि मैं जानता तो मैं भी परिवार को सीमित रखने के जो उपाय हैं उनको अपनाता। मैं उस समय उन उपायों को नहीं अपनाया, इस कारण से मेरा परिवार जो है अब बढ़ गया है और उस परिवार के कारण ही मेरा जो जीवन है यह दुखमय हो गया है। तो परिवार एवं मम दुखस्य कारणम, परिवार ही मेरा, मेरे दुख का कारण बन गया है। मम ऐसा पुत्री श्यामा विवाह योग्या संजाता, मेरी यह पुत्री श्यामा विवाह योग्य हो गई है। तो निश्चित रूप से केवल श्यामा ही नहीं, और भी पुत्रियां हैं, वो भी शीघ्रता से बढ़ रही हैं, वो भी विवाह योग्य हो रही हैं। तो यह श्यामा तो विवाह के योग्य ही हो गई है, इनका विवाह करना है, लेकिन मेरे परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है। तो इन सबको देख करके ही मैं, मैं जो है मानसिक रूप से तनाव अनुभव करता हूँ, दुख अनुभव करता हूँ और मैं स्वस्थ नहीं रह पाता हूँ। अभी तो ठीक है कि मैं ज्वर से पीड़ित हूँ, बुखार से पीड़ित हूँ, लेकिन बुखार मुझको उतना पीड़ा नहीं देता है जितना ये परिवार बड़ा होने के कारण मेरे परिवार के समक्ष ये आई हुई आर्थिक समस्याएं हैं वे हैं। तो मोहन अपने परिवार को दुख का कारण बताता है और उनके वचनों को सुनकर अनिल क्या कहता है, श्रुति क्या कहती हैं, राधिका क्या कहती हैं, आइए सुनते हैं। प्यारे बच्चों, मोहन के वचनों को सुनकर अनिल ने क्या कहा, आइए समझते हैं। अनिल कहता है, मित्रवर न ते वचो अभिनंदामि, चिंता तु शिक्षा दीक्षा कृते च करणीया, यदि अन्यथा न मन्यसे तर्हि वृहद परिवारः एव युष्मदीयं दुख कारणम, वृत्त्या तु भवत सदृशमेव अर्थोपार्जनम क्रियते मया। अब अनिल जो है अपने मित्र को समझाते हुए कहते हैं, मित्रवर न ते वचो अभिनंदामि, अभी तुमने यह जो कहा कि परिवार ही मेरे दुख का कारण है, इसका मैं अभिनंदन नहीं करता हूं, अर्थात इसका समर्थन नहीं करता हूं, मैं तुम्हारी बातों से सहमत नहीं हूं। चिंता तो शिक्षा दीक्षा कृते च करणीया, अरे चिंता ही करनी है। अरे परिवार बड़ा है, ठीक है, अब उसकी चिंता मत करो। अब चिंता यदि तुमको करना है तो इस बात की करो कि अब जितने बच्चे हैं उनकी शिक्षा दीक्षा कैसे भली प्रकार से किया जा सकता है, इसके लिए चिंता करणीया करो। यदि अन्यथा न मन्यसे, यदि तुम मेरी बात को गलत नहीं मानोगे तो मैं कहूंगा। तरही तो वृहत परिवार, वृहत मतलब होता है बड़ा, परिवार मतलब परिवार, एव का तात्पर्य होता है ही, युष्मदीयम मतलब तुम्हारे, दुख कारणम, दुखस्य कारणम इति दुख कारणम, षष्ठी तत्पुरुष समास, इसका तात्पर्य होता है दुख का कारण। यदि तुम अन्यथा नहीं समझते हो तो वृहद परिवार, जो बड़ा परिवार है, यह ही तुम्हारे दुख का कारण है। वृत्त्या तु, वृत्त्या कहते हैं वृत्ति या व्यापार या व्यवसाय, अर्थोपार्जन की जो क्रिया है वह, तु तो भवत सदृशमेव तुम्हारे समान ही, अर्थोपार्जनम क्रियते मया, तुम्हारे समान ही अर्थोपार्जन मेरे द्वारा भी किया जाता है। अर्थात मैं जितना अर्थोपार्जन करता हूँ, अर्थात मुझको जितना आय होता है उतना ही तुमको भी होता है, या तुमको जितना आय होता है वैसा ही आय मुझको भी होता है, कोई अधिक मुझको आय नहीं होता है, मैं अधिक नहीं प्राप्त करता हूँ। तुमको जितनी आय होती है, तुम जितना आय प्राप्त करते हो उतना ही आय मैं भी प्राप्त करता हूँ, वही आय मेरे द्वारा भी प्राप्त किया जाता है। तो हाँ, लेकिन हाँ, उतना ही कमाने के बाद, उतना ही आय प्राप्त करने के बाद मैं सुखी हूँ और तुम दुखी हो। कारण क्या है कि मेरा परिवार छोटा है, मेरे परिवार में मैं और मेरी पत्नी और साथ ही दो पुत्रियां हैं। तुम, तुम्हारा परिवार बड़ा है, तुम्हारे परिवार में संतान अधिक हैं, संतान अधिक होने के कारण से तुम उनका लालन पालन ढंग से नहीं कर पा रहे हो, और तो और उनकी शिक्षा दीक्षा की भी उचित व्यवस्था नहीं कर पा रहे हो। यदि सुखी रहना चाहते हो तो बच्चों की शिक्षा दीक्षा भली प्रकार तुम्हें करना होगा। निश्चित रूप से ये हम सब के लिए भी चिंतनीय है कि परिवार बड़ा होने से तरह तरह की समस्याएँ होती हैं। जनसंख्या वृद्धि के अन, से अनेक समस्याएँ उत्पन्न होती हैं तो जनसंख्या सीमित रहे और जितने बच्चे हों उन सब की भली प्रकार से शिक्षा दीक्षा होने से ही हमारा परिवार, हमारा समाज और हमारा देश प्रगति कर सकता है। इसलिए बच्चों की शिक्षा दीक्षा पर ही पर हमें विशेष बल देना चाहिए। तो इस तरह से अनिल अपने मित्र को समझाते हुए बातें कहता है और साथ ही अनिल जो बातें कहता है उसी पे अपनी बातें जोड़ते हुए श्रुति कहती है। क्या कहती है? भ्रातृवर भाई जी, मम तु कन्ये पुत्र समय स्तः एका तु चिकित्सा क्षेत्रे आयुर्वेद पाठ्यक्रमे अध्ययनं करोति, अपरा संस्कृत स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमे पठति। आवाम स्वस्थ प्रसन्नौ स्व द्वे कन्यकेपि च अस्माकं सदनम सानंदम। तो श्रुति कहती है, भ्रातृवर भाई जी, मम तु कन्ये पुत्र समय एव स्तः। मम मतलब होता है मेरे, तू का मतलब होता है तो, कन्ये, कन्या का तात्पर्य होता है, कन्या शब्द जो है आ, ये प्रथमी भक्ति द्विवचन का रूप है। कन्या कन्ये कन्या, तो मेरी जो दोनों कन्याएँ हैं वे कैसे हैं? पुत्र समय, पुत्र के समान ही। समय कहा गया है, समम नहीं कहा गया। पुत्र समय कन्ये, कन्या मतलब दो कन्या, तो पुत्र समय दोनों कन्याएँ जो है दो पुत्र के समान, एव का मतलब होता है ही, स्तः मतलब हैं, ये भी द्विवचन का रूप है। स्तः कैसे बनता है? अस्ति स्तः संति। स्तः जो कह रहे हैं इसका मूल धातु है अस। अस का तात्पर्य होता है होना। लट लकार प्रथम पुरुष द्विवचन का यह रूप है, अस्ति स्तः संति। तो मम तु द्वे कन्ये पुत्र समय एव स्तः, मेरी जो दोनों कन्याएँ हैं वे दोनों पुत्र के समान ही हैं। एका तु, और उनमें से एक जो है वह कैसी है? चिकित्सा क्षेत्रे, चिकित्सा क्षेत्र में आयुर्वेद पाठ्यक्रमे अध्ययनम करोति, वह आयुर्वेद पाठ्यक्रम का अध्ययन कर रही है। अपरा, और दूसरी जो है वह संस्कृत स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में पठति। वह स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम, संस्कृत में स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम की जो कक्षाएँ हैं वहाँ वह पढ़ रही हैं। अर्थात एमए की जो कक्षाएँ होती हैं इन्हें स्नातकोत्तर कक्षा कहा जाता है। स्नातक और स्नातकोत्तर, जैसे आप जब उच्च शिक्षा में जाएँगे, जब आप दसवीं पढ़ रहे हैं, दसवीं के बाद ग्यारहवीं और बारहवीं पढ़ेंगे, बारहवीं के बाद जब आप महाविद्यालय में प्रवेश करेंगे तब आप वहाँ प्रथम वर्ष, द्वितीय वर्ष और तृतीय वर्ष की जो कक्षाएँ हैं ये स्नातक की कक्षाएँ कहलाती हैं। स्नातक के बाद की जो कक्षाएँ होती हैं वो स्नातकोत्तर की कक्षा कहलाती है। स्नातक उत्तर इति स्नातकोत्तर, स्नात स्नातकस्य उत्तरम इति स्नातकोत्तरम, अर्थात स्नातक के बाद की जो कक्षाएँ होती हैं वो कहलाती हैं स्नातकोत्तर। तो अपरा संस्कृत स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में पठति और दूसरी जो है वह संस्कृत के स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में पढ़ रही है। आवाम, हम दोनों पति और पत्नी अर्थात अनिल और श्रुति, आवाम हम दोनों स्वस्थ प्रसन्नौ, स्वस्थ भी रहते हैं और प्रसन्न भी रहते हैं। स्व द्वे कन्ये कन्यके पीच, दो कन्या है, इसके बाद भी हम दोनों जो हैं स्वस्थ रहें और प्रसन्न रहते हैं। हमारे घर में, हमारे परिवार में ये जो कन्या है ये पुत्र के समान ही है। हम कभी भी कन्या और पुत्र में, लड़का और लड़की में भेद नहीं करते हैं। लड़की का भी पालन पोषण हमने लड़कों की तरह अर्थात पुत्रियों का पोषण भी हमने पुत्र के समान ही किया है। जिस तरह से घर में, परिवार में, समाज में पुत्रों को सम्मान मिलता है, वही सम्मान हमने अपने घर में, परिवार में पुत्रियों को भी दिया है। जिस तरह की शिक्षा दीक्षा संतान की की जानी चाहिए, वही व्यवस्था, अच्छी से अच्छी व्यवस्था हमने अपनी पुत्रियों के लिए शिक्षा दीक्षा में किया है। इसलिए वे भी प्रसन्न हैं और हम दोनों भी प्रसन्न हैं। तो इस तरह से हमारा जो पूरा परिवार है वे प्रसन्न हैं। अस्माकम सदनम सानंदम, हमारा जो सदन है, हमारा जो घर है वह कैसा है? सानंदम, आनंदेन सहितम इति सानंदम। यहाँ पर ये अव्ययी भाव समास है। सानंदम, आनंदेन सहितम इति सानंदम। तो हमारा जो परिवार है, हमारा जो सदन है, हमारा जो घर है वो कैसा है? आनंद पूर्वक है, आनंद से रहता है। हमारे घर में कहीं कोई दुख नहीं है, कोई क्लेश नहीं है, तो ऐसा श्रुति कहती है।
अब अनिल और श्रुति के वचनों को सुनकर राधिका कहती है, क्या कहती है? भगिनी, आवाभ्याम निवा, नियोजित परिवार विषये कदापि न चिंतितम। अस्मिन् विषये पूर्वम आवाम न प्रेरितौ। हे भगिनी, हे बहन, आवाभ्याम हम दोनों के द्वारा, मेरे और मोहन के द्वारा, नियोजित परिवार विषय, परिवार नियोजन के विषय में कदापि, कदाधन अपि इति कदापि दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ यहाँ। न चिंतितम, नहीं सोचा गया। हम दोनों के द्वारा, न तो मेरे द्वारा सोचा गया और न ही मोहन, मेरे पति मोहन के द्वारा सोचा गया। हम दोनों के द्वारा कभी भी परिवार नियोजन के विषय में नहीं सोचा गया। यदि हम परिवार नियोजन के विषय में पहले सोचे होते, उस परिवार नियोजन को अपनाए होते, तो हमारा परिवार भी बड़ा नहीं, वृहद नहीं हुआ रहता। वृहद परिवार नहीं होता तो हमारा परिवार भी आज तुम्हारे परिवार की तरह आनंद पूर्वक प्रसन्नता से रहता। क्योंकि अब हमारा परिवार बड़ा हो गया है तो इसलिए हम समस्याओं से ग्रसित रहते हैं। तो परिवार नियोजन के विषय में हमें पहले सोचना चाहिए था। अस्मिन विषय परिवार नियोजन के विषय में, अस्मिन मतलब होता है इस विषय मतलब विषय में, इस विषय में परिवार नियोजन के विषय में पूर्वम पहले आवाम हम दोनों न प्रेरित, हम दोनों प्रेरित नहीं हुए। अर्थात हम दोनों यदि प्रेरित हो गए होते और उसको अपना लिए होते तो हमारा परिवार भी आज प्रसन्न चित्त होता, आनंद से हंसी खुशी से खेलता रहता, अर्थात हम सब भी प्रसन्नचित रहते, ऐसा राधिका कहती है। अब तो इस तरह से बातें होती हैं। फिर अनिल इन बातों को सुन करके क्या कहता है, आइए सुनते हैं। प्यारे बच्चों, अनिल मोहन और राधिका के परिवार को संबोधित करते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं? अनिल कहता है, गतस्य सोचनम न करणीयम लघु परिवार विषये अन्यान प्रेरयन स्वपरिवारम अपि प्रकारांतरेण प्रेरय। मत सामर्थ्यानुसारेण अहम सहयोगाय तत्परः। इदानीम अस्मान् गृहगमनाय आज्ञापयतु।
अब अनिल सारी बातों को सुन लिया और सुनने के बाद सबका समाहार करते हुए कहते हैं, गतस्य शोचनम न करणीयम। गतस्य जो हो गया, जो बीत गया, शोचनम अर्थात दुख न करणीयम, उस जो बीत गया उसका दुख नहीं करना चाहिए, अर्थात जो होना था वो तो हो गया, अब आगे क्या करना है इसके विषय में सोचो, क्योंकि जो बीत गया है उसके विषय में यदि हम चिंतन करते रहेंगे, शोक करते रहेंगे, दुख मनाते रहेंगे, तब जीवन आगे नहीं बढ़ सकता, हम प्रसन्न नहीं रह सकते। इसलिए जो बीत गया उसका हमें शोक नहीं करना चाहिए। गतस्य शोचनम न करणीयम, यह भी एक सूक्ति पद है, आ, सूक्ति वाक्य है। तो गतस्य शोचनम न करणीयम, जो बीत गया है उसका शोक, उसका दुख नहीं करना चाहिए। आ, लघु परिवार विषय, लघु परिवार के विषय में अब तुमको समझ में आ गया कि वृहद परिवार होने से परिवार जो है विभिन्न तरह की समस्याओं से ग्रसित हो जाता है। इस बात को तुम भली भांति समझ गए। इसलिए अब तुम्हारा क्या दायित्व है? तुम्हारा दायित्व यह है कि लघु परिवार विषय, छोटे परिवार के विषय में अन्यान प्रेरयन, दूसरों को प्रेरित करो। अब दूसरे का परिवार ऐसा बड़ा न हो, इसके लिए तुम लोगों को प्रेरित करो। स्वपरिवारम अपि, और अपने परिवार को भी, प्रकारांतरेण, और प्रकारांतर से, अर्थात अपने बच्चों को प्रेरय, प्रेरित करो। तुम्हारा परिवार तो बड़ा हो गया, अब दूसरों का परिवार तुम्हारी तरह से बड़ा ना हो, इसके लिए लोगों को प्रेरित करो। और साथ ही तुम्हारे जो बच्चे हैं भविष्य में उनका परिवार इस तरह से बड़ा ना हो, इसके लिए उन सबको तुम प्रेरित करो। इसमें ही अब तुम्हारी भलाई है। मत सामर्थ्यानुसारेण, मत मतलब होता है मेरे, सामर्थ्यानुसारण सामर्थ्य के अनुसार, सामर्थ्यानुसारेण सामर्थ्य धन अनुसारेण इति सामर्थ्यानुसारेण, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। मत धन सामर्थ्य धन अनुसारेण, मत धन सामर्थ्य यहाँ पर व्यंजन संधि, सामर्थ्य धन अनुसारेण यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। तो मत सामर्थ्य अनुसारेण, मैं अपने सामर्थ्य के अनुसार से, अहम सहयोगाय तत्परः, मैं सहयोग के लिए तत्पर हूँ, अर्थात मुझसे जो कुछ भी सहयोग करते बनेगा मैं तुम्हारा सहयोग समय समय पर करता रहूंगा, ऐसा अनिल कहता है। और ऐसा कहने के पश्चात कहता है, क्या कहता है? इदानीम इस समय अस्मान हमको गृह गमनाय घर जाने की आज्ञा पयतु, आज्ञा दो। अब हम अधिक देर नहीं बैठेंगे, बहुत देर हो गया, बहुत सारी बातें हो गई और अब हम घर जाना चाहते हैं। अतएव इदानीम अस्मान गृह गमनाय आज्ञा पयतु, इसलिए अब हम लोगों को घर जाने की आज्ञा दो। ऐसा करके अनिल, श्रुति और उनकी पुत्रियां वे उठ खड़ी होती हैं और जाने के लिए उद्यत होती हैं। तब मोहन राधिके, मोहन और राधिका दोनों एक साथ बोलते हैं। क्या कहते हैं? गच्छतु भवान पुनर्दर्शनाय। तो आप दोनों जाइए, लेकिन पुनः दर्शन दीजिए, अर्थात पुनः आपका आगमन हो, ऐसा कहते हैं। तो इस तरह से अनिल और उसका परिवार जो है मोहन और राधिका के घर से जाते हैं। श्रुत्य नीलौ पुत्रिभ्याम सह स्वगृहं प्रति गच्छतः। अब मंच पर दृश्य दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है? श्रुत्य नीलौ, श्रुति श्रुति च अनिलः च इति श्रुत्यनीलौ। यहाँ पर द्वंद्व समास का प्रयोग हुआ है, अर्थात श्रुति और अनिल, पुत्रीभ्याम पुत्रियों के साथ, पुत्रीभ्याम सह पुत्रियों के साथ, स्वगृहम अपने घर प्रति, स्वगृहम प्रति अपने घर की ओर, गच्छतः जाते हैं। गच्छतः शब्द कैसे बनता है? गम धातु है, लट लकार, प्रथम पुरुष और द्विवचन का ही रूप है। गच्छति गच्छतः गच्छन्ति। तो श्रुत्यनिलौ पुत्रिभ्याम सह स्वगृहं प्रति गच्छतः, श्रुति और अनिल अपनी पुत्रियों के साथ अपने घर की ओर चले जाते हैं। तो इस तरह से हमारा पाठ यहीं पर पूरा होता है और इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि परिवार हमें बड़ा नहीं रखना चाहिए, क्योंकि यदि परिवार बड़ा होता है तो तरह-तरह की समस्याएं होती हैं। एक तरफ हमने देखा मोहन और राधिका का परिवार है, दूसरी तरफ हमने इस पाठ में देखा श्रुति और अनिल का परिवार है। मोहन और राधिका, राधिका के परिवार में चूँकि बच्चों की संख्या अधिक है, उनका लालन पालन, शिक्षा दीक्षा उचित ढंग से नहीं हो पा रहा है, उनकी विभिन्न इच्छाओं की पूर्ति ये नहीं कर पा रहे हैं। और दूसरी तरफ हमने श्रुति और अनिल के परिवार को देखा, उनकी केवल दो कन्याएं हैं, दो पुत्रियां हैं, लेकिन उन पुत्रियों को वे पुत्र की तरह मानते हैं और पुत्र के समान ही उनकी शिक्षा दीक्षा की व्यवस्था करते हैं। इसलिए उनके परिवार में कहीं कोई समस्या नहीं है, उनका परिवार प्रसन्नचित है। और दूसरी तरफ मोहन और राधिका का परिवार जो है वह दुखी है। इसलिए कहा गया है परिवार लघु एव वरम, इसलिए छोटा परिवार ही श्रेष्ठ परिवार है। अर्थात परिवार में बच्चों की संख्या अधिक नहीं होनी चाहिए। जितने बच्चे हैं उन बच्चे कम रखें, लेकिन उन बच्चों की शिक्षा दीक्षा उचित ढंग से भली प्रकार से किया जाए। यह इस पाठ से हमें शिक्षा मिलती है।